इस वीडियो में आप देखेंगे कि जनरल साइंस समंदित जुड़े हुए हैं या किसी एक्जाम की प्रेपरेशन कर रहे हैं या फिर विज्ञान से समंदित जानकरी रखना आपके लिए वस्ता क्या है आप यह वीडियो देख सकते हैं और इसे आपको काफी कोशन क्लियर होंगे देखें पहला कोशन है फोटोग्राफी में उप्योग तत्तु का नाम क्या है तो देखें जो फोटोग्राफी होती है उसमें सिल्बर ब्रॉमाइड यूज किया जाता है कौनसा सिल्बर क्लोरice कार्बन तो से से क्लोरो क्लोरोकार्बन डिए इस इस जगे आपसन क्लोरीन होता तो वो भी प्रॉमागा है अगला कुशन रहता है जब पानी उबलता है तो इसका तब क्या रहता है एक समान रहता है अब अगला कुश्यन है हाइड्रोफोबिया रोग किस से होता है तो अगर इसके अंसर की बात करें हाइड्रोफोबिया जो रोग होता है वो कुट्टे के काटने से हो जाता है जो तब तो आक्सिजन पर प्रतिकरिया नहीं करता है अगर आक्सिजन के साथ जो रिक्षिन नहीं करें तो 暦 सबसे हलका है यह और आक्सिजन गरवी होते है तो यह उपर हेरेगा तो क्या है हेलियम जो है कि आक्सिजन से क्रिया 컨 definenin करें अगला कुशन है सरीर में कार्वो हाइडरेट का संग्रह किसके रूम में होता है तो देखिए जो हमें नेर अबाउट जो अठाई सो केलोरी की जो आवश्रक्ता होती है अठाई सो केलोरी की ठीक है तो इस मैंसे हम जितना ज़्यादा खा जाएंगे तो वो हमारी बॉड़ी में इस्टोर होता रहता है यह जो गलाइकोजन और जब कभी हम खाना कम खाते है जितनी हमें नेसेसरी है जितनी जरूरत है तो क्या है वो हमारी बॉड़ी से ही गलाइकोजन के रूम में जो खटा होता है वो निकाल लेता है तो ये अक्रत और हिर्दे इन जगहों पर ये घट्टा होता रहता है अगला कुशन है सोस्क बर्प किसे कहते हैं तो सोस्क बर्प हम लोग किसे कहते हैं ठोस जो कारवन डैक्साइड होती है उसे को कहते हैं हम लोग सोस्क बर्प कहते हैं तो ये आपको पता होने चाहिए सार बाइक में या कार में तो वह एर ब्रेक Major के ही उधारन है जी वैस्टिंग हॉश log in घिव ऐस्टिंग जी वोश्टिंग अगला कुष्ञ है जल का घ्रनतो अधिक्तम कि स्थाममन पर होता है तो देखिए जो जल हम लोग क्या है उसको हम घर्म करते हैं ठंडा करते हैं तो शबसे बहाँ, गनत तो और सबसे कमायतन, चाहें पूश ले, घनत तो अधिक सम और चाहें क्या पूश ले, कमायतन, बात एक ही है, क्योंकि जब घनत तो ज्यादा होगा तो क्या है, आयतन उसfunding भी इतना है वाद में क्या होगा बहुत हलका सा कम हो जाएगा तो किस पे होता है चार डिगरी celsius ठीक है कितने पर चार डिगरी celsius पर कुछिन आ जाए कि मानव सरी का तामन बताईये तो हम जानते हैं मानव सरी का तामन जो होता है 98.6 डिग्री या तो आप करेंगे ठीक है या 98.6 डिग्री फारन हाइट में या 37 डिग्री सेल्सियस करेंगे 37 डिग्री सेल्सियस करेंगे या एक और बचा है केलविन में एक सो दस पॉइंट एक पांच केलविन करेंगे ठीक है यानि एक सो दस पांट एक पांच केलविन या ठान बेवांट छे डिग्री फान अन्ट आ या 37 डिग्री सेलसियस अगले कुश्चिन की बात करते हैं अगला कुश्चिन है फिरिज में थर्मोस्टेट का कार क्या होते हैं तो दिखें जो थर्मोस्टेट होते हैं थर्मोस्टेट का मतलब ही होता है एक समान क्या मतलब होता है एक समान तो जो थर्मोस्टेट है इससे क्या होगा एक समान ताम्मान रहता है अगला कुश्चिन है ध्रोनीकावेक किसी माद्य में अधिक्तम होता है तो बैसे कई अगर दी हों हमें कंडिशन्स तो शॉलिड ये थोस होते हैं उसमें ध्रोनीकावेक क्या होता है अगला कुश्यन आपात कालिन घटनाओं के शमें कौन सी गरंथी तुरंत शक्री हो जाती है तो दिखे एडरेनल होती है कौन सी एडरेनल गरंड इसको हम मास्टर गरंथी भी कहते हैं या प्यूस गरंथी भी कहते हैं तो उसे का एडरेनल कहते हैं उसे को मास्टर गरंथी उसे को प्यूस गर लोगता जाएगी तो वो क्या है जो एड्रिनल से जो हर्मोंस वोगे रस्तरापीद होंगे वो सीधे ब्लड में मिल जाएंगे जिससे हमको क्या है एनरजी काफी मिल जाएगी मचलियों के यकरत तेल में किषकी प्रचूरता होती है तो विटामिन A मिलता है अगला कुछ नहीं एथिलीन गेस का उपयोग क्या है तो दिखे एथिलीन बताईए तो दिखे यह करते हैं एथिलीन गेस को येलपीजी गेस में लीकेज ग्याद करने में यानि कि जो गेस सिलंडर है ये सही है या लीकेज है अब बताईए जो येलपीजी में गेस भरी होती है ये कौन-कौन सी होती है ठीक है येलपीजी में जो गेस भरी होती है ये कौन-कौन सी होती है तो दिखे एगर प्रोपेन और प्रोपेन प्रोपेन तो यह क्या से होती है ध्यान रखें आप अगला उसने विंचुरी मीटर से क्या ग्याद करते हैं देखिए जब कभी जल जो है कि एक जगे से दूसरे जगे जाता है तो इसमें कुछ धारा उत्पन्न होती है तो वो धारा ग्याद की जात कि किसके करनद प DVD हर होते हैं तो आएगा chlorophyll ठीक है किलो रूंप एक दो अप δεν धाए सब्सक्राइब Salt Peter क्या कहलाता है Potassium Naitreide को यानि KNO3 मानव शरीर में dehydration किसकी कमी से होता है dehydration में सरीर में जलकी कमी ठीक है यानि पानी कम हो जाएगा तो तो बहो कब होगा तो देखिए जब कभी जल कम होता है तो जल कम होता है साथ में क्या है नमक कम हो जाता है तो जो लबट यहाँ पे लिखा है ये तुम्हें लिखके दे सकता है ये-nize-c-l via sodium chloride तो ऑगर option में कभी दे दे तुम्हें ये-nize-c-l ये-nize-c-l तो sodium chloride की कमी होगी शिरी में तबढ़ी क्या है dehydration हो जाएगा जलकी कमी हो जाएगी pyromyter क्या मापता है? विकरनड की तिब्रता यानि शुर्य का Даप हम अगर मरपना चाहें तो पाइरो मेंटर शुर्य का तप बिखर मापने में कोश़्का वित्तिक इसी वनी होती है सेलूलोस की, इंसुलेन की कमी से कौन सा रोग होता है, बताएठ तो हम लोग कभी क्या है, जब मध्में back जादा हो जाता है, तो हम इंशुलिन के इंजक्शन लगवाते हैं मेट्रियो मेट्रियो रोलोजी विज्ञान से शमंदित क्या है मोसम विज्ञान ठीक है हारे फ़लों को करतिम रक्षे वकाने में किसका उप्यों करते हैं तो यहां पे लिखाए एसिटिलीन तथा तो एसिटिलीन का भी उप्य कर लेते हैं विटामिन की खोज किसने किती फंक ने किती फंक अगला है जीनोम चित्रण का समंद किस से है तो यह हमारे मस्तिक से नि माइंड से है एडवर्ड जेनर द्वारा विख्षे टीके का समंद किस विमारी से चैजक से पायरिया रोग शरी के किस अंग्ष प्रहवि हैं नीला थोता क्या है कापर से अंसर दे सकते हैं कुछन है कि जो WBC होती है यानि भाइड ब्लड सेल्स यानि WBC सफेद रक्त कोशिका है इनका जीवन काल कितना होता है क्या जीवन काल यह आपको कमेंट सेक्षन में बताना है वीडियो कैसा लगा जरूर बताएगा आप वीडियो को लाइक सेर और सबस्क्राइब जरूर करें ताकि आपको आने वाले समय में यह जानकारी छूटे ना और समय समय पे आपको जानकारी मिलती रहे है जल्द ही मिलते है नेक्स टाइम तब तक के लिए नमस्कार